Very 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 good morning to everyone. So this is Pathfinder platform. Pathfinder platform में आपका स्वागत है। यहाँ पर मैं devraj verma आपको वन पॉइंट फाइव ईयर के current affairs पढ़ा रहा हूँ। This current affairs is very very important for the prelims twenty twenty three examination. Prelims twenty twenty three examination के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हम ऐसा मानकर चल रहे हैं कि इसमें से अस्सी परसेंट तक current affairs जो एग्जाम में पूछे जाएंगे वो यहीं से आएंगे। ये अपन ने इसके अंदर ऐसा हम, क्योंकि इसके अंदर हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से आप देख सकते हैं यहाँ पर current affairs पढ़ाए जा रहे हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर ये भी समझिए कि आप कोई भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखे हो, ठीक है, उसमें से अब आप देखने लगे होंगे कि इस इन current affairs में से मेजोरिटी क्वेश्चंस आते हैं। तो हम ये भी मानकर चल रहे हैं कि एग्जाम्स के अंदर भी अस्सी परसेंट क्वेश्चन इन्हीं current affairs में से आएंगे। ऐसे मानकर हम इसके अंदर आपको प्रिपरेशन भी करा रहे हैं और ऐसे मानकर आपको प्रिपरेशन भी करनी पड़ेगी, then only you can success in this examination, right. तो current affairs का जो बर्डन है वो मैंने अपने ऊपर रख गया, पर इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ current affairs में जितनी मेहनत मेरे को करनी है उतनी तुमको भी करनी है, ठीक है। तो जैसे जैसे ये यहाँ पर चल रहा है, क्लास चल रही है, तो उसके साथ साथ आप शॉर्ट नोट्स बनाएं, that is very important. फिर आपको पीडीएफ दे दी जाती है टेलीग्राम ग्रुप पे, general studies with Devraj Verma नाम का टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड करी जाती है। उसको कम से कम दो बार रिवाइज करें और क्विजेस खेलें। यहाँ पर क्विजेस हर दिन क्विजेस होती है, ठीक है, हर तीन चार दिन के अंदर क्विजेस होती है स्पेशल क्लास के अंदर, तो यहाँ पर आप खेलें और शेयर this video widely, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट सबसे जुड़ सके, राइट। चलिए, तो अनअकैडमी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy Pathfinder is a part of Unacademy और अनअकैडमी का ऑफिशियली आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको LIVEDV कोड याद रखना पड़ेगा। This live D V code is very very important because ये सारे फीचर्स जो है इसी LIVEDV कोड से मिलते हैं आपको। देखिए, एक कोड है और इसके मल्टीपल बेनिफिट हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं widest choice of educators will be available. बहुत सारे educators, hundred plus top educators Unacademy पे अवेलेबल रहेंगे, ठीक है, इस कोड के साथ। और you can change your courses, ठीक है, इसी के साथ unlimited views on lectures will be there, dedicated doubt clearing session, ये सब चीज़ें, ये सारे फीचर्स जो होंगे LIVEDV कोड से आपको मिल जाएंगे। अभी अनअकैडमी पे एक ऑफर चल रहा है, अगर आप वन ईयर का Subscription लेते हैं तो उसके साथ सिक्स मंथ्स का एक्सटेंडेड Subscription मिलेगा, प्लस आपको स्पेशल क्लासेस मिलेंगी मेंस एग्जामिनेशन की, that is known as quality enhancement program, जिसके अंदर आपको दिल्ली के सेंटर पर सारा आपको खर्चा प्लस सारा आपका रहने का, ठीक, खाने का सब कुछ अनअकैडमी प्रोवाइड करेगा। और आपको स्पेशल क्लासेस होंगी, फोर्टी फाइव डेज की स्पेशल क्लासेस होंगी, नोट्स आपको मिलेंगे, प्रीलिम्स के बुकलेट्स मिलेंगे। तो वन ईयर के Subscription के साथ वन पॉइंट फाइव ईयर का Subscription आपको अभी मिल रहा है, ऐसा आप यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो LIVEDV कोड के साथ आप यहाँ पर Subscription ले, टेन परसेंट डिस्काउंट प्लस आप यहाँ पर देख सकते हैं this is the charge sheet. और हिंदी मीडियम के कुछ बैचेस स्टार्ट हो गए हैं, उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आरंभ बैच स्टार्ट हो गया है। आ, अगर आप देखेंगे this is a bilingual batch, ठीक है, तो ये भी LIVEDV कोड से आप एनरोल करेंगे तो ये कोर्स भी आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा। प्लस सारे ही कोर्सेज जो भी अनअकैडमी पे हैं वो सारे के सारे आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगे, राइट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, कहने की बात यह है कि वन कोड है और मल्टीपल बेनिफिट इसके। All hundred plus top educators will be accessible to you, free classes, free quizzes, ten percent discount plus my complete guidance there with you, right. चलिए, तो विदाउट वेस्टिंग our time हम स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले एक और अनाउंसमेंट करना है। देखिए, April month is very very important for you. सभी बच्चे ध्यान सुने, अप्रैल के महीने के अंदर आपकी बहुत कड़ी परीक्षा है, ठीक है। या तो इस महीने के अंदर आप प्रैक्टिस करके या तो फ्लरिश कर सकते हैं या फिर पेरिश कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है? आइदर you flourish और आइदर you perish, मतलब या तो खत्म हो सकते हो या फिर बहुत आगे तक जा सकते हो, प्रोग्रेस कर सकते हो। तो इसके अंदर अपन को पूरी मेहनत करनी है। और इसके अप्रैल मंथ के कोर्सेज मैंने कुछ लॉन्च करे हैं, जैसे सी सेट का important topics of the polity, ये दोनों कोर्स जो होंगे टेंथ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगे। And M C Q on modern history ये चलता है, चल रहा है, नाइन फिफ्टीन पी एम पर ये क्लास होगी, ठीक है। आज भी ये क्लास होगी। This is the daily course, ये सारे डेली कोर्स है। सी सेट के अंदर हम कॉम्प्रीहेंशन एज वेल एज आपको आ, पूरा सी सेट के अंदर जो भी न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड है और वर्बल एप्टीट्यूड है वो सब उसके अंदर पढ़ाएंगे। तो कोर्स वन आप देख सकते हैं हिस्ट्री का M C Q nine fifteen P M पर थर्ड अप्रैल से डेली एक क्लास होती है, आज भी क्लास होगी, जिसके अंदर हम आज की क्लास के अंदर हम नाइनटीन एक तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पढ़ेंगे और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से लेकर नाइनटीन ट्वेंटी फाइव तक की कहानी, ठीक है, जिसके अंदर काफ़ी इवेंट्स हो चुके हैं, ये अपन इसके अंदर पढ़ेंगे। जिसके अंदर आप देखेंगे आपकी स्वराज पार्टी भी बन जाएगी, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का कॉजेज, इसके जो इफेक्ट क्या हुए हैं, after effect of non cooperation movement, ठीक है, और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का कैसा नेचर था, सेलिएंट फीचर, ये सब हो जाएगा, राइट। और जो भी पॉलिटिक्स है इसके अंदर वो सारी की सारी हिस्टोरिकल डायमेंशन के अंदर ये सब कुछ इसके अंदर कवर हो जाएगी। तो आज आपको ये आपका सिलेबस है आज, ठीक है। सी सेट का क्लास जो है वो दस तारीख से दस बजे स्टार्ट हो जाएगा और इंपॉर्टेंट पॉलिटी कोर्स जो है दस अप्रैल से ग्यारह बजे ये क्लास भी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो let's start, let's begin with our first topic. First पहला टॉपिक अपन पढ़ते हैं सप्तकोटेश्वर टेम्पल। सप्तकोटेश्वर टेम्पल, सप्त का मतलब क्या होता है? सेवन, ठीक है। तो आपको एक चीज याद करनी है, अभी मैं तुमको एक चीज बता रहा हूँ, ध्यान सुनना। सप्त कदम, ठीक है, सात कदम, सात कदम याद कर लेना एक तो, ठीक है। क्यों मैं बता रहा हूँ, ये सिर्फ याद करने के लिए ट्रिक्स बता रहा है, सात कदम, ठीक है। सप्तकोटेश्वर टेम्पल जो है ना, ये Saptakoteshwar temple three fifty year old temple है और यहाँ पर गोवा के अंदर मिल रहा है। ये न्यूज़ भी इसलिए क्योंकि ये रिस्टोर किया जा रहा है, आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा ये रिस्टोर करा जा रहा है, मतलब इसका रिस्टोरेशन चल रहा है, ठीक है। तो ये टेम्पल है जिसको अपन सप्तकोटेश्वर टेम्पल कह रहे हैं। सप्तकोटेश्वर टेम्पल जो है एक कदम्बा डायनेस्टी, कदम याद करा था ना मैंने, कदम, तो कदम से याद करोगे कदम्बा डायनेस्टी। कदम्बा डायनेस्टी जो है उनके एक एक तरह से डेटी है सप्तकोटेश्वर, सप्तकोटेश्वर ये नाम है। अब सप्तकोटेश्वर क्या है कि अगर आप देखेंगे it is a form of Shiva, तो अल्टीमेटली अगर हम देखें तो this is a temple of Shiva, Shiva Lord Shiva का टेम्पल है। और कदम्बा डायनेस्टी जो है उन्होंने इसके अंदर बनाया है, इस टेम्पल को बनाया है ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास। उनके ईष्ट देवता थे, ठीक है, सप्तकोटेश्वर उनके ईष्ट देवता थे, right. I hope this is clear to everyone. यहाँ पे देखिए सप्तकोटेश्वर अगर आपसे पूछा जाए क्या है, a form of Shiva was one of the chief deities of the king of Kadamba dynasty around the twelfth century, ठीक है। तो ये टेम्पल उसी टाइम पर बनाया गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सप्तकोटेश्वर टेम्पल जो है डेटी है एक तरह से royal dynasty of Goa Kadamba dynasty, ठीक है, कदम्बा डायनेस्टी की आप देखेंगे एक तरह से दे, देव है, सप्तकोटेश्वर देव है उसके, ठीक है। It is dedicated to Lord Shiva और शिवाजी महाराज, शिवा और शिवाजी महाराज यहाँ से याद हो जाएगा। तो सप्त से सप्तकोटेश्वर देखते हैं आपको सप्त कदम इस तरह से याद रहेगा।
ठीक है। सप्तकोटेश्वर देखते ही आपको ये याद आ जाना चाहिए कि ये क्या है, लॉर्ड कृष्णा का है, सॉरी लॉर्ड शिवा का है, और शिवा से याद आ जाएंगे शिवाजी महाराज, ठीक है, शिवा छत्रपति शिवाजी महाराज। तो शिवाजी महाराज ने भी इसको क्या करा था, इनको इसको रिनोवेट करा गया था, राइट। शिवाजी महाराज के द्वारा भी इसको रिनोवेट किया गया था, राइट। तो ये सब चीजें लर्न करने के लिए हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं, ठीक है। तो temple was built by the king of for his wife Kamla Kamal Devi, ठीक है, who was staunch devotee of this god, ठीक है। तो सप्तकोटेश्वर की बहुत बड़ी भक्त थी, ठीक है, कमल देवी, तो कमल देवी के लिए टेम्पल उसकी उसके उनके लिए बनाया गया था, ठीक है। अब देखिए सप्तकोटेश्वर टेम्पल का है ना आ, बहुत आ, अगर हम देखेंगे काफ़ी जगह इसका लिखा हुआ मिलता है, और अगर आप देखेंगे कॉइन्स के ऊपर इसका नाम लिखा हुआ था, कॉइन्स के ऊपर इस तरह के इंस्क्रिप्शन लिखे हुए थे, सप्तकोटेश्वर वरालब्धा और वरा प्रसादा, ठीक है, which means with the grace of the lord Saptakoteshwar, ठीक है, the family deity of the Kadambas. इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कॉइन्स के ऊपर ये लिखा हुआ मिला गया था, गोल्ड कॉइन्स मिल रहे हैं वहाँ पर, ठीक है, चंदौर, गोवा, गोपी कप, कपटाना, तो यहाँ पर इन सब जगह पर इन सब जो राजा है इनके टाइम पर कॉइन मिलता है और कॉइन के अंदर लिखा है सप्तकोटेश्वर वरालब्धा, ठीक है, एंड वरा प्रसादा, मतलब with the grace of the lord Saptakoteshwar, right. I hope this is clear to everyone. Just give me a minute, ठीक है, जस्ट गिव मी अ मिनट। हाँ तो बच्चों please share this video widely, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमसे जुड़ सके। Next is higher education financing agency, और जिसको अपन बोलते हैं हेफा। अभी हेफा इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि जो सोचकर हमने इसको बनाया था उतना ही काम कर नहीं पा रही है, ठीक है। अगर हम देखें तो उसने इसका एक टारगेट था कि हेफा के थ्रू हम क्या करेंगे, one crore one lakh crore rupees इकट्ठे कर लेंगे, ठीक है, पर ऐसा हो नहीं पाया और ये था target by twenty twenty two. तो that's why it is in the news कि हेफा इतना सक्सेसफुल हो नहीं पाया, मतलब जितना पैसा हमने सोचा था कि मोबिलाइज कर लेंगे इतना पैसा वन लाख करोड़ रुपए अभी तक मोबिलाइज नहीं कर पाए। हमारा जो ये था डेडलाइन था वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू था और डेडलाइन काफ़ी दिनों पहले ही समाप्त हो चुका, पर अभी तक एक लाख करोड़ रुपए इकट्ठा हुआ नहीं। तो सर हेफा है क्या? हायर एजुकेशन फाइनेंसिंग एजेंसी, नाम से ही समझ में आ रहा है, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं, ठीक है, उनको फाइनेंस करने वाली agency that is known as HEFA, ठीक है सर। और हेफा अगर अपन देखिए, देखिए ये इसकी वेबसाइट है, हेफा की वेबसाइट, और यहाँ पर आप देख सकते हैं higher education financing agency is joint venture of ministry of education, government of India and Canara bank, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और कनारा बैंक जो है इनका एक तरह से क्या है, इनका एक तरह से कोलैबोरेशन, ठीक है। जो ये पैसा इकट्ठा क्यों करेंगे, ये पैसा इकट्ठा किस लिए करेंगे, जिससे कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को पैसा लोन पर दे सके, ठीक है, लोन पर प्रोवाइड कर सके, राइट। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर higher education financing authority of India is a joint venture of ministry of higher education, ministry of H R D, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे Canara Bank, H R D human resource development और केनरा बैंक का क्या है, एक तरह से जॉइंट वेंचर है for financing creation of capital asset in the higher education institution in India. जो भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उनको क्या करना है, उनको फाइनेंस करना है जिससे कि उनका कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो सके। तो देखो, registered under section eight non for profit organisation है under Companies Act as union government company and non deposit taking systematic important. अगर हम देखें N B F C N D S I with R B I, ठीक है, आर बी आई के अंदर इस तरह से रजिस्ट्रेशन इसका हो रखा है कि non deposit taking systematically important एक बॉडी है, ठीक है, N D S I body है, right. I hope this is clear. दो हज़ार सत्रह के अंदर था और joint venture of Ministry of Education, Government of India and Canara Bank, इन दोनों का क्या है, इन दोनों का जॉइंट वेंचर है। और अगर आप देखेंगे इसमें मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का जो शेयर है वो है ninety point nine one percent, ठीक है, और केनरा बैंक का शेयर जो है, केनरा बैंक का शेयर है वो है nine point zero nine percent. तो ये भी याद रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और केनरा बैंक का शेयर किस तरह से है, ये भी आपको इसके अंदर रेशियो में याद रखना है, ये भी प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब इसका काम क्या है, इसका काम यह है कि भैया देखो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस होते हैं ना, जैसे I I Ts, AIIMS, N I Ts, I I Ms, central university, इन सबको क्या करना है, इन सबको फंड प्रोवाइड करना है, इन सबको फंड प्रोवाइड करना है। जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं कि इतना सैंक्शन अमाउंट करा था, इतना डिस्पर्स्ड हो गया, तो इनको फंड प्रोवाइड करना है। अब फंड का क्या मतलब, पैसे देने पर पैसे in the form of loan, loan ये प्रोवाइड करेंगे। तो ये एक तरह से फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन है कि भाई तुम जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है तुमको अगर फाइनेंस चाहिए, कुछ लोन वोन का पैसा चाहिए तो हमसे ले लो। तो ये एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बोलेंगे भाई हम तुमसे लोन क्यों लेंगे, तो ये बोलेंगे हायर एजुकेशन फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन ऐसे बोलेंगे देखिए हमारी जो है ना ये क्या है, आ, ये गवर्नमेंट की अथॉरिटी, हेफा जो है गवर्नमेंट की अथॉरिटी है, ठीक है, गवर्नमेंट की एक, एक तरह से गवर्नमेंट से और आ, मतलब लिंक्ड है, और हमको कोई प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रहे हैं, हम not for profit कर रहे हैं काम, ठीक है। और यहाँ पर हम तुमको लो इंटरेस्ट रेट पे पैसा देंगे, लो इंटरेस्ट रेट पे पैसा देंगे। हायर एजुकेशन है, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, आपको लो इंटरेस्ट रेट पे हम पैसा दे रहे हैं, जिससे कि आप क्या करो, अपना कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो, आप अच्छी अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो, और जिससे क्या हो कि आपका नाम हो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के, भारत के एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का नाम हो। I hope this is clear. तो इस तरह से जैसे सेटिंग अप ऑफ लेबोरेटरी, ठीक है, laboratories, higher performance computing facilities, libraries, ये सब बनाने के लिए, या फिर कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स, है ना, फैसिलिटीज there in, ठीक है, रिक्वायर्ड फॉर the academic और the research purpose, इन सब के लिए, इन सब काम के लिए क्या है, इन सब काम के लिए इनको पैसा दिया जाता है, लोन के ऊपर पैसा दिया जाएगा, ठीक है। तो देखो, it works to provide timely finance at low interest rate for capital asset creation in India's higher education institution and supplement it with the grants by channelizing C S R fund from the corporates and donation from the others. तो जो C R C S R fund है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला फंड है, उसको भी चैनलाइज करते हैं कि किस तरह से एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में उस पैसे को खर्च किया जा सकता है, ठीक है। HEFA would incentivize better internal resource generation और allow substantial investment through the market borrowings, ठीक है। All the centrally funded higher education institution will be eligible for joining as the member of the HEFA. जो भी centrally funded higher education institution है, जिनके मैंने अभी कुछ नाम आपको बताए, ये सभी हेफा के अंदर आ सकते हैं, हेफा से लोन ले सकते हैं। तो मतलब हेफा क्या है, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, ये सबसे याद रखना, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को क्या कर रही है, लोन दे रही है, ठीक है, लोन दे रही है at a very low interest rate, low interest rate पे पैसा दे रही है, ठीक है साहब, लो इंटरेस्ट रेट पे पैसा दे रही है। और इससे क्या हो रहा है, इससे ये लोग क्या कर रहे हैं, अपने कैपिटल एसेट जनरेट कर रहे हैं, कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो centrally funded higher education institution है, उनकी बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है। I hope this is clear. फिर अपन ने कहा कि ये जो है एक तरह से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का और केनरा बैंक का ज्वाइंट वेंचर है, केनरा बैंक का ज्वाइंट वेंचर है, जिसके अंदर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है, ठीक है, उसका जो शेयर है, ठीक है, that is ninety point something है, ठीक है, है ना, और इसका जो शेयर है वो नाइन्टी नाइन परसेंट शेयर है, ठीक है। तो आपको इतना तो कम से कम याद ही रखना पड़ेगा कि इसका शेयर कितना है, और अगर आपको एग्जैक्ट याद करना है नाइन्टी पॉइंट नाइन और नाइन पॉइंट जीरो नाइन, पर इतना भी याद नहीं हो तो नाइन और नाइन्टी तो याद करिए लें मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का शेयर और, ठीक है। I hope this is clear to everyone, यहाँ तक सबको क्लियर है। तो ये सब चीज़ें आपकी हो जाती है शॉर्ट नोट्स, ये शॉर्ट नोट्स हो गए, मैंने आपको समझा भी दिया, प्लस शॉर्ट नोट कैसे बनाना है ये भी बता दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं लिम्फेटिक फ्लेराइसिस, ठीक है। लिम्फेटिक फ्लेराइसिस जो है ये क्या डिजीज है ये अपन इसके अंदर समझते हैं। आपने सुना होगा एक आ, हाथी पाँव, हाथी पाँव सुना होगा, ठीक है, और हाथी पाँव डिजीज जो है वो ही है लिम्फेटिक फ्लेराइसिस, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, लिम्फेटिक नोड्स जो होती हैं उसके अंदर सूजन आ जाता है और ये बढ़ जाती है, ठीक है, और ये सूज जाती है, मतलब स्वेलन हो जाता है इसके अंदर। तो यहाँ पर देखिए इसको एलिफेंटियासिस भी बोलते हैं, is a neglected neglected tropical disease, neglected tropical disease है। और अभी ये न्यूज़ के अंदर इसलिए क्योंकि mass drug administration has was launched by the Union uh, Ministry of uh, Health and uh, Family Welfare to eliminate uh, lymphatic filariasis by twenty twenty seven. तो आप यहाँ पर ये समझिए कि मिनिस्ट्री ने क्या गोल रखा है कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक हम जो लिम्फेटिक फ्लेराइसिस है उसको क्या कर देंगे, उसको हम एलिमिनेट कर देंगे। अगर वर्ल्ड के अंदर देखें तो वर्ल्ड के अंदर एक टारगेट है जिसे डब्ल्यू एच ओ का टारगेट ट्वेंटी थर्टी तक करना, हम कह रहे हैं कि नहीं हम तो ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक ही इसको क्या कर देंगे, इसको एलिमिनेट कर देंगे, ठीक है। I hope this is clear to everyone. तो लिम्फेटिक फ्लेराइसिस जिसको अपन बोलते हैं एलिफेंटाइसिस भी बोलते हैं, तो ये डिजीज कैसे फैलती है, क्या होता है, इसके बारे में सब कुछ आप इसके अंदर समझेंगे, ठीक है। तो आप सबसे पहले समझिए पैरासाइटिक डिजीज है, मतलब पैरासाइट जो होता है अगर आपकी बॉडी के अंदर चला गया, ठीक है, पैरासाइट अगर आपकी बॉडी के अंदर चला गया तो ये डिजीज हो जाएगी। इस पैरासाइट का नाम है फिलारियल, ठीक है, ये इस तरह से इस पैरासाइट का नाम है।
फिलारियल, और इसीलिए इस इस डिजीज को बोलते हैं फिलारियासिस, ठीक है, फिलारियासिस, लिम्फेटिक फिलारियासिस। और लिम्फेटिक का मतलब क्या है, लिम्फेटिक नोड्स जो होती है शरीर के अंदर उनके ऊपर इसके ऊपर अटैक किया जाता है, ठीक है, इस पैरासाइट के द्वारा, ठीक है। तो पैरासाइटिक डिजीज है सबसे पहले समझो, cause by infection with a round worms, ठीक है। और ये जो होता है फीमेल मॉस्किटो जो होती है, ठीक है, फीमेल मॉस्किटो और इनके भी कैटेगरीज है, उन कैटेगरी के मच्छर जो होते हैं अगर आपको खा जाते हैं तो वो ट्रांसफर कर देंगे आपके शरीर के अंदर वो पैरासाइट, और उस पैरासाइट के ट्रांसफर होने के कारण आपके शरीर की लिम्फेटिक नोड्स जो होंगी वो क्या हो जाएगी, वो फैल जाएगी। तो मतलब हम इस डिजीज को समझे लिम्फेटिक, लिम्फेटिक मतलब कि लिम्फेटिक नोड्स के ऊपर क्या कर रहा है, ये अटैक कर रहा है। फिलारियासिस, ठीक है, फिलारियासिस का मतलब क्या है, एक फिलारियल नाम का पैरासाइट है वो इसको फैला रहा है। और मॉस्किटोज जो है इसके अंदर जनरली फीमेल मॉस्किटो जो है वो क्या कर रही है, एक तरह से वेक्टर का काम कर रही है, वेक्टर का जो उसको फैलाती है, ठीक है। तो I hope this is clear to everyone. तो यहाँ पर आप इसके अंदर देख सकते हैं कि इसमें क्या क्या साइंस और सिम्टम्स होते हैं। फीवर होता है, टेस्टिकुलर एंड इंग्विनल पेन, ठीक है, स्किन एक्सफोलिएशन, लिम्ब और जेनाइटल स्वेलिंग, ये सब चीज़ें इसके अंदर होती है, राइट। तो ज़्यादा अगर अपन देखें इसके अंदर तो उसके अंदर क्या है, लिम्फेटिक नोड्स का सूजन आ जाता है और उसके कारण क्या होता है, उसके कारण शरीर के अंग जो है वो फूल जा रहे हैं, ठीक है, उसके अंदर स्वेलिंग आ जा रही है। तो elephantiasis is enlargement and hardening of the limbs और the body parts due to the tissue swelling. Tissue swelling के कारण ये क्या हो जा रहा है, ये इस तरह से आ, आ, जो स्वेलिंग हो जा रही है पूरी बॉडी के अंदर। Infections occurs by the when filarial parasites are transmitted to human through the mosquitoes. और मॉस्किटोज के अंदर भी अगर हम देखेंगे तो फीमेल मॉस्किटोज हैं, ये पैरासाइट जो होता है फीमेल मॉस्किटोज के कारण होता है। और क्यूलेक्स, मेंसोनिया, एनोफिलिसिस, ठीक है, और एंडी एडीज, ये मॉस्किटोज जो हैं इनकी फीमेल जो है वो क्या करती हैं, इसको ट्रांसफर करती है, मतलब ये एक तरह से वेक्टर की भूमिका निभाती है। This disease spread from person to person by mosquito bites. When a mosquito bites a person who has lymphatic filariasis, ठीक है, microscopic worm circulating in the person's body enters and infect the mosquito. और मॉस्किटो के इन्फेक्ट के बाद जब when infected mosquito bite करेगा दूसरे पर्सन को तो उसको भी हो जाएगा, ठीक है। In the lymph vessels they grow into the adults and adult worms lives uh, for about five to seven year, पाँच से सात साल तक के लिए जीवित रह सकता है, ठीक है, अडल्ट वॉर्म। तो आप देखिए अडल्ट वॉर्म जो है आपकी एक बार बॉडी में चला गया तो पाँच से सात साल के लिए वो जीवित रह सकता है और तब तक आपके जो नोड्स होंगे वो फूलते जाएंगे, ठीक है, लिम्फेटिक नोड्स होंगे और बॉडी पार्ट का एनलार्जमेंट होता ही जाएगा, right. I hope this is clear. Next is India's thirty third elephant reserve. Bharat का तैंतीसवां एलिफेंट रिजर्व, मतलब अभी आपको पूछा जाए कि भारत के अंदर कितने एलिफेंट रिजर्व है तो आप बोलेंगे थर्टी थ्री एलिफेंट रिजर्व है, ठीक है। अच्छा, Ministry of Environment Forest and Climate Change gave its note to the Terai elephant reserve. Terai elephant reserve को नोट दे दिया है, मतलब उसको हामी दे दी गई है। Spread over three thousand square kilometre in the Dudhwa, Pilibhit, region in the Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश के अंदर एक नया एलिफेंट रिजर्व बन चुका है, that is known as Terai elephant reserve, ठीक है। अब हम देखें तो हमारे एलिफेंट रिजर्व जो हो गए वो थर्टी थ्री एलिफेंट रिजर्व हो गए, ठीक है। यहाँ पर मैंने इस एक मैप के अंदर सारे एलिफेंट रिजर्व है और अभी जो नया बना है ये देखिए तराई एलिफेंट रिजर्व उत्तर प्रदेश के अंदर ये नया एलिफेंट रिजर्व बना है, राइट। तो यहाँ पर देखेंगे इस एरिया के अंदर, जिस एरिया के अंदर ये एलिफेंट रिजर्व है उसके अंदर दुधवा टाइगर रिजर्व भी आता है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी आ रहा है, ठीक है। और अगर हम देखेंगे किसानपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आ रही है और कटरीना घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इसके अंदर यहाँ पर देखने को मिलती है, राइट। तो आप देखेंगे आ, ये जो तराई एलिफेंट रिजर्व है इसके अंदर चार तरह की स्पीसीज भी मिलती है, ये भी अपन को याद रखना है, tiger, Asian elephant, swamp deer and one horned rhinoceros, ठीक है। I hope this is clear to everyone. तो अभी ये है ना नई नई आई है, ये नई नई है, थर्टी थर्ड एलिफेंट रिजर्व अभी मतलब मिला है इसको स्टेटस की, अभी इसको एलिफेंट रिजर्व की तरह हम बोल देंगे, राइट। एलिफेंट रिजर्व क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा, इसको बोलते हैं तराई एलिफेंट रिजर्व। ये जो थर्टी थर्ड वाला है वो तराई, तो आपको बोलेगा अभी लेटेस्ट कहाँ पर हुआ है, तो उत्तर प्रदेश के अंदर तराई एलिफेंट रिजर्व हुआ है और तराई एलिफेंट रिजर्व यहाँ पर इस जगह पर, और इसके अंदर आप देखेंगे तो ये सारा एरिया जो है, ठीक है, वो तराई एलिफेंट रिजर्व के अंदर आ रहा है। और तराई एलिफेंट रिजर्व जो है उसके अंदर चार एनिमल्स हैं, टाइगर भी है, एशियन एलिफेंट भी है, स्वैम्प डियर भी है और one horn one horn rhinoceros भी है, ठीक है। I hope this is clear. तो एलिफेंट रिजर्व क्या होता है ये समझने के लिए हम गवर्नमेंट की वेबसाइट पे आते हैं और यहाँ पर देखते हैं एलिफेंट रिजर्व जो है ये एक प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट करा गया, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट करा गया जो कि एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी, project sorry project elephant government of India की सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी। और उसके अंदर क्या है, उसके अंदर बहुत सारे एलिफेंट रिजर्व्स बनाए गए कि भाई ये एरिया जो है वो एलिफेंट के मूवमेंट के लिए इसके अंदर क्या है, इसको रिजर्व एरिया बना देंगे जिससे कि इसके अंदर इंटरफेरेंस ना हो सके, मैन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट ना हो सके, ठीक है। इस तरह से इसके अंदर प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंदर बहुत सारे एरियाज को अपन ने एलिफेंट रिजर्व के अंदर कन्वर्ट करा, ठीक है। और एलिफेंट रिजर्व जो होंगे वो भारत के अंदर तैंतीस एलिफेंट रिजर्व है, ये पॉइंट आप इसके अंदर बिल्कुल याद रखें। तो declare as an administrative category by the government to demarcate large landscape that hold elephant and their movements, ठीक है, notified under the central sponsored scheme project elephant. अब यहाँ पर देखें कि भारत में कितने हैं तो तैंतीस हैं, ठीक है, और सबसे ज़्यादा किसके अंदर है, elephant reserve Tamil Nadu and Assam में। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों, that is very very important. फिर हमें लगता है कि भाई कितना डीप में पढ़े सर, कितना डीप तक पढ़े, तो इतना तो पढ़े कि कहाँ कितने, जैसे जैसे बहुत सारे अगर आप देखेंगे टाइगर रिजर्व्स भी हैं, तो आपको ये भी याद रखना है कि कितने सारे टाइगर रिजर्व्स हैं भारत के अंदर और कौन से स्टेट्स के अंदर सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व्स हैं, कम से कम इतना तो अपन को याद रखना है। तो यहाँ पर देखेंगे तमिलनाडु और असम के अंदर highest number of elephant reserve है जो कि पाँच है, पांच एलिफेंट रिजर्व है इसके अंदर, followed by the Kerala and Orissa. तो तमिलनाडु, केरला और उड़ीसा, इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि यहाँ पे आ, सबसे ज़्यादा एलिफेंट रिजर्व्स हैं, ठीक है। मैसूर का जो एलिफेंट रिजर्व है, ठीक है, मैसूर का जो एलिफेंट रिजर्व है कर्नाटका के अंदर वो सबसे लार्जेस्ट है। अगर सबसे लार्जेस्ट पूछा जाए तो मैसूर एलिफेंट रिजर्व है। अगर पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर है तो तमिलनाडु और असम के अंदर सबसे ज़्यादा।
ठीक है, I hope this is clear. अब हम इंडियन एलिफेंट के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं, जिसको अपन एलिफस मैक्सिमस भी बोलते हैं, ठीक है। ये देखिए इंडियन एलिफेंट जो होते हैं, भारत के अंदर जो एलिफेंट मिलते हैं वो हाईली इंटेलिजेंट एनिमल है, characterised by the strong family bonds, ठीक है, जिसके फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट होती है उसके लिए। तो यहाँ के एलिफेंट्स होते हैं वो फैमिली मैन की तरह होते हैं और सोफिस्टिकेटेड फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन इसके अंदर होता है, ठीक है, आपस में बातचीत करने का एक सोफिस्टिकेटेड फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है। एंड कॉम्प्लेक्स बिहेवियर, ठीक है, बिहेवियर जो कि नॉर्मल समझ में नहीं आता है, ठीक है, कभी भी किसी तरह से बिहेव करने हो जाता है, उसको कॉम्प्लेक्स बिहेवियर बोल रहे हैं। Including tool use and ability to feel grief and compassion, even they can feel grief, ठीक है, ये दुखी भी होता है, इनको कंपैशन भी फील होता है, ठीक है, कंपैश कंपैशन मतलब दया भावना, करुणा भावना, ये सब भी इनके अंदर आती है भारतीय एलिफेंट के अंदर, ठीक है। Form herds of the related females led by the oldest female, ठीक है, बहुत सारा ये झुंड बना के रखते हैं फीमेल्स का, जो औरतें होती है ना वो जैसे आपने यहाँ पर देखा औरतों का झुंड बना के रखते हैं, राइट। और इसके अंदर जो सबसे बूढ़ी होती है औरत, ठीक है, और सबसे बूढ़ा जो एलिफेंट, जो फीमेल एलिफेंट होती है वो लेड करती है इस ग्रुप को, ठीक है। तो इनके इस तरह के ग्रुप भी होते हैं, राइट। फिर अगर हम देखें have longest gestation period of all mammals, सभी मैमल में सबसे बड़ा गेस्टेशन पीरियड होता है, मतलब जब बच्चा ये जब प्रेगनेंसी होता है तो प्रेगनेंसी का पीरियड इनका अठारह मंथ से लेकर बाईस मंथ्स तक होता है। तो आप देख रहे हैं कि ऑलमोस्ट आप देख रहे हैं टू ईयर्स तक इनके प्रेगनेंसी के पीरियड चलते हैं, ठीक है। Adult male Asian elephant are less social than the female, female ज़्यादा बातचीत करती है, सोशल रहती है, ग्रुप बनाकर रहती है, जबकि मेल जो हो वो अपने काम में लगा, राइट। इस तरह से अपन को इसको याद रखना पड़ेगा, इनके बिहेवियर के ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Found in the central and the south western Ghats, ठीक है, north eastern India, eastern India and northern India and in some parts of the southern peninsular India, ठीक है, यहाँ पर मिलते हैं। As per the last count in two thousand seventeen India is twenty nine thousand nine hundred sixty four elephants यहाँ पर आपको मिल रहे हैं, राइट। आज आपकी नाइन फिफ्टीन पर एक स्पेशल क्लास है, नाइन फिफ्टीन पी एम पर स्पेशल क्लास सभी बच्चे ज्वाइन करें, ठीक है। इस स्पेशल क्लास के अंदर आपका आ, जो मॉडर्न हिस्ट्री के एम सी क्यूज कराए जाएंगे, ठीक है। चलिए next is national digital university. National digital university एक नया कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ये नया कॉन्सेप्ट अभी भारत के अंदर इंट्रोड्यूस होने वाला है, राइट। अभी ये देखिए, national digital university is a university design to bring together various higher education institution. बहुत सारे हायर, देखो अब ऑब्वियसली नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी है, इसके नाम से सुनो, ठीक है। डिजिटल का मतलब क्या है कि ऑनलाइन यूनिवर्सिटी होगी एक तो, ठीक है, और इसके अंदर बहुत सारे इंस्टीट्यूशन आ सकते हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशन बहुत सारे इंस्टीट्यूशन का ग्रुप जो होता है, ठीक है, उसको एक यूनिवर्सिटी क्या करती है, यूनिवर्सिटी आप देखेंगे इसको एक यूनिवर्सिटी हैंडल करती है। तो नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी के अंदर हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस बहुत सारे आ सकते हैं, ठीक है। और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो होते हैं, ठीक है, ये समझो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की रीच इससे बढ़ सकती है। तो नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी मतलब ऑनलाइन एक यूनिवर्सिटी है इसके अंदर, है ना। इसके अंदर क्रेडिट सिस्टम होगा, अनलिमिटेड सीट्स, ये सब चीज़ें मैं आपको सिखा दूंगा अभी। अनलिमिटेड सीट्स, क्रेडिट जो होगा, क्रेडिट सिस्टम होगा, राइट। यहाँ पर देखिए online courses offered by the partner institution both private and the public universities के अंदर आ सकती है। फंक्शनिंग मॉडल ये होगा कि study webs of active learning for young aspiring mind, ये एक पोर्टल है, स्वयं पोर्टल। कहाँ पर पढ़ाई कहाँ पर होगी सर, इस यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाई कहाँ पर होगी, तो ऑनलाइन होगी, स्वयं प्लेटफॉर्म के ऊपर ऑनलाइन यहाँ पर क्लासेस होंगी, ठीक है। Study webs of active learning for young aspiring minds portal है, ठीक है, ये मैंने पढ़ा रखा है आपको। और स्वयं पोर्टल के ऊपर क्या होगा, यहाँ पर आप देखेंगे पढ़ाई होगी, राइट। कोर्सेज क्लासेस जो होंगी वो यहाँ पर होंगी। I T and administrative service will be provided through the government Samarth portal. और गवर्नमेंट का समर्थ पोर्टल जो होगा एक तरह से क्या करेगा, I T और एडमिनिस्ट्रेटिव। तो यहाँ पे देखिए एक तरह से एक यूनिवर्सिटी है जहाँ पर क्लासेस कहाँ होंगी, एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, स्वयं प्लेटफॉर्म, स्वयं प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस हो रही है इस यूनिवर्सिटी की, नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी, ठीक है। इस नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे higher education institutions public as well as private इसके अंदर क्या कर सकते हैं, इसके मेंबर हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसका I T में कोई प्रॉब्लम आ गया सर, क्लासेस चल नहीं रही है, ठीक है, है ना, हैंग हो जा रहा है, तो I T का कोई प्रॉब्लम आएगा तो समर्थ प्ले पोर्टल है एक, समर्थ पोर्टल, वो उसको हैंडल करेगा, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है। अब ये कौन कौन से कोर्स प्रोवाइड करेगी, अपन कोर्सेज के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर students can opt for the certificate course, ठीक है, डिप्लोमा और डिग्री कोर्सेज, ठीक है। यहाँ पर डिग्री भी मिलती है, डिप्लोमा भी हो सकता है और सर्टिफिकेट कोर्स भी, सर्टिफिकेट के लिए भी कोई कोर्स कर सकते हैं। Credit based university degree, credit based university degree मतलब क्या है, कोर्सेज आप ज्वाइन करेंगे और उस कोर्सेज, जितने कोर्सेज आप ज्वाइन करेंगे उसके बेसिस पे आपको क्या मिलेंगे, कुछ क्रेडिट्स मिलेंगे, क्रेडिट्स मिलेंगे। और उन क्रेडिट्स के बीच में अगर आपने मान लीजिए फिफ्टी परसेंट क्रेडिट्स हासिल कर लिए, फिफ्टी परसेंट क्रेडिट्स हासिल कर लिए तो आपको डिग्री मिल जाएगी, डिग्री आपके पास आ जाएगी, ठीक है। तो आप देखिए जो भी कोर्सेज होंगे उसके अंदर से उसके जो भी कोर्स ज्वाइन करेंगे आप, मान लीजिए कोई पर्टिकुलर डिग्री है, ठीक है, जैसे बीटेक की डिग्री है तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज होते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज आप ज्वाइन करेंगे, हर कोर्स के कुछ क्रेडिट होंगे। जब आप फिफ्टी प्लस क्रेडिट अचीव कर लेंगे तो आपको डिग्री मिल जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिए credit based university degree courses will held hold a certain number of credits, her course के कुछ क्रेडिट होते हैं, ठीक है। Student will be eligible for a degree from a particular institution on accumulating fifty percent of the credit. जब उनके पास पचास प्रतिशत क्रेडिट होंगे, आप अपनी मार्कशीट में भी देखना हर कोर्स के कुछ ना कुछ क्रेडिट होते हैं, ठीक है, हर कोर्स के अंदर कुछ ना कुछ क्रेडिट होंगे, ठीक है। अगर इसी तरह से नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी के अंदर भी जो कोर्सेज है उसके अंदर भी कुछ क्रेडिट है, अगर आपने पचास प्रतिशत तक क्रेडिट हासिल कर लिए तो आपको उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट से डिग्री मिल जाएगी, राइट। तो N D U degree, if students earn credit from the multiple institutions and crosses the credit threshold, the degree will be awarded will be by the N D U. अगर मान लीजिए बहुत सारे अलग अलग इंस्टीट्यूट, मान लीजिए एक कोर्स इधर एक इंस्टीट्यूट से कर लिया, क्योंकि देखिए एन डी यू के अंदर ये समझे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, इंस्टीट्यूशंस हैं और बहुत सारे इंस्टीट्यूशन, मान लो एक कोर्स मैंने इस इंस्टीट्यूशन से करा है, एक कोर्स मैंने इस इंस्टीट्यूशन से करा है, और ऐसे करके मैंने अपनी पूरी बीटेक डिग्री की फिफ्टी परसेंट क्रेडिट जो है, फिफ्टी परसेंट और मोर क्रेडिट्स मैंने कमा लिए, ठीक है। तो मेरे को जो डिग्री देगा वो कौन देगा, ये इंस्टीट्यूट, ये इंस्टीट्यूट, ये सब मिलकर थोड़ा ना देंगे। एन डी यू मेरे को डिग्री देगा कि एन डी यू यूनिवर्सिटी से मैंने करा है। अगर मान लीजिए इस एक यूनिवर्सिटी से, एक इस एक इंस्टीट्यूशन से मैंने करा, ठीक है, फिफ्टी परसेंट क्रेडिट सारे कोर्सेज से ही करे, फिफ्टी परसेंट क्रेडिट मेरे को मिल गए, तो यही इंस्टीट्यूशन मेरे को डिग्री देगा। समझ में आ रहा है सभी बच्चों को? I hope this is clear. अब इससे क्या होगा, इससे आपको भाई कोई फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, है ना, जिसके अंदर भाई इतनी सीट्स होंगी, ऐसा भी नहीं है, अनलिमिटेड सीट्स हैं, जितने भी लोग हो सकते हैं डिग्री ले सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं number of seats, there will be an unlimited number of seats for every course. Her course के लिए अनलिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर अवेलेबल होंगी। I hope this is clear to everyone and this is all about today's class. Nine fifteen P M पर भी आज आपकी क्लास है, सभी बच्चे उसको अटेंड करें, ठीक है। That's all for today's class. Thank you so much, bye bye, take care and.